जमजम के पानी पर अपनी रिसर्च की लेकिन जापान के एक वैग्यानिक मिसाओ मातों ने एक ऐसी चीज़ खोज निकाली जिसने हर किसी को हैरत में डाल दिया मिसाओ मूतो एक ऐसे वैग्यानिक हैं जो दुनिया भर में अलग-अलग जगह पर पानी पर रिसर्च करते हैं ऐसे में जमजम के पानी के ऊपर रिसर्च करने के लिए इन से बहतर इंसान कोई होई नहीं सकता था जब इन्होंने जम जम के पानी को लिया तो उस पर काफी लंबे समय तक अपनी स्टडी की इनकी ये रिसर्च इसलिए लंबे समय तक चली क्योंकि मिसाओ मोतो ये समझ नहीं पा रहे थे कि आखिर ये पानी है कैसा इस तरह का पानी उन्होंने आज से पहले कभी भी नहीं देखा था इनका कहना है कि जम जम के पानी के मॉलिकूल्स को माइक्रोस्कोप से देखा ही नहीं जा सकता जम जम का पानी इतना ज़्यादा ताकतवर है कि इसके मॉलिक्यूल्स को देखने के लिए और इसके क्रिस्टल्स बनाने के लिए जम जम पानी की एक बूंद को नॉमल पानी की हजार बूंद के साथ मिलाना होगा तब जाकर इसके molecules, microscope में देखे जा सकते हैं और इसके crystals बना जा सकते हैं मिसाओ मोतो ने एक और हरान कर दिने वाला खुलासा किया है इनका कहना है कि जब जमजम पानी की मात्र एक बूंद को नॉमल पानी के 1000 बूंदों में मिलाया जाता है तो उन हजार बूनों में भी वही गुना जाते हैं जो जम जम पानी की एक बून में होते हैं अगर हम इस जापानी वैग्यानी की माने तो इनके हिसाब से जम जम का पानी किसी चमतकार से कम नहीं है अब अगर हम किसी नॉर्मल पानी का क्रिस्टल बनाएं तो उसकी बनावट अलग अलग होगी लिकिन जब मिसाउ मोतो ने जम जम के पानी से क्रिस्टल के मुकाबले बहुत ही जाधा खुबसूरत भी बनता है दोस्तों ये सारी चीज़ें हैरान करने वाली तो है ही लेकिन सबसे ज़्यादा है तो तब होती है जब मिसाओ मूतों को ये पता चलता है कि मुसल्मान इस पानी को पीने से पहले बिसमिल्लाह करते हैं अब ये जापानी वेग्यानिक तो इस पानी के बारे में हरिक्षी जानना जाता था। इसलिए इनों ने बेस प्रोसिस को अपना कर देखा और फिर पाया कि जब इस पानी के सामने बिसमिल्लाह कहा जाता है तो इसके क्रिस्टल्स पूरी तरह से बदलने लगते हैं और इस पानी की गुडवत्ता और जादा बढ़ जाती है दोस्तों जम जम का पानी इस दुनिया का एक मातर ऐसा पानी है जो कभी खराब नहीं होता और नहीं इसमें किसी प्रकार के बीमार करने वाले कीड़े मकोड़े पनपते हैं आम तोर पर दुनिया भर में जितने भी कुए हैं उनमें काई जमने लगती है लेकिन जम जम का खुवा एक मातर ऐसा कुवा है जिसमें आज तक काई नहीं जमी है जब मुसल्मान इस पानी को पीते हैं तो उन्हें ऐसा महसूस होता है कि उन्होंने अम्रत पी लिया है यहां तक कि ऐसा भी कहा जाता है कि जम जम करता है